चोरी की घटना में संलिप्त वांछित दो अभियुक्तों को रेतवां तिराहे के पास से पुलिस ने किया गिरफ्तार। दिनांक 24 जनवरी 2023 को उप निरीक्षक देवेंद्र नाथ दुबे मैं हमराह द्वारा एक मुकदमा से संबंधित अभियुक्त रामदरस चौहान पुत्र स्वर्गीय सोहन चौहान निवासी सलेमपुर थाना कोतवाली आजमगढ़ और अमरदेव गोंड़ पुत्र स्वर्गीय बीरबल गोंड़ निवासी अवती पहलवानपुर थाना कंधरापुर जनपद आजमगढ़ को रेतवा तिराहे के पास से समय पौने बारह बजे के करीब गिरफ्तार कर लिया गया। पूछताछ में अभियुक्तों ने बताया कि दिनांक 22 जनवरी 2023 को कस्बा लालगंज में चाय पान की दुकान से एक औरत से एक हजार रुपया और उसी दुकान से एक आदमी से एक हजार रुपया चुराए थे। इससे पूर्व दिनांक 22 जनवरी 2023 को कस्बा लालगंज में चाय पान की दुकान पर उर्मिला चौरसिया और फौजदार पुत्र शिवनाथ दुकान पर मौजूद थे कि रामदरस चौहान पुत्र स्वर्गीय सोहन चौहान निवासी सलेमपुर थाना कोतवाली आजमगढ़ और अमरदेव गोंड़ पुत्र बीरबल गोंड़ निवासी अवती पहलवानपुर थाना कंधरापुर जनपद आजमगढ़ दुकान पर आए। उर्मिला चौरसिया से एक हजार रुपया और फौजदार से एक हजार रुपया चुरा कर जाने लगे। जब उर्मिला चौरसिया ने उन्हें रोका तो जान से मारने की धमकी देते हुए चले गए। इसके संबंध में थाना देवगांव पर मुकदमा अपराध संख्या बीस बटा दो हजार तेईस धारा तीन सौ बयासी पाँच सौ छह भारतीय दंड विधान पंजीकृत किया गया। गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम में उप निरीक्षक देवेंद्र नाथ दुबे चौकी प्रभारी लालगंज, हेड कांस्टेबल अशोक सोनकर चौकी लालगंज, कांस्टेबल मिराज अली चौकी लालगंज थाना देवगांव जनपद आजमगढ़ शामिल रहे।